हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मुझे आपसे सिर्फ चार या पाँच मिनट चाहिए, मुझे ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनानी है और इस मैटर को बस बस क्लोज करना है, फिर मुझे बात नहीं करनी इस बारे में क्योंकि मेरा लाइफ मुझे आगे बढ़ना है। तो बस मुझे इतना बोलना था कि मेरी उस लाइफ में, क्योंकि देखो कोई अपना आपके ऊपर कोई ब्लेम लगाता है तो लोग यकीन कर लेते हैं, ठीक है। मेरी सास ने उस लाइफ में बोला था कि हाँ तूने मेरे दूसरे बेटे पे रेप का चार्ज लगाया था तो मैं कैसे अपना बेटा दे देती। हाँ मैं आपको दो चार बातें क्लियर कर देती हूँ। किसी को अगर ये लगे कि हाँ मैं बहुत डेस्परेट थी देवर से शादी करने के लिए, तो ऐसा कुछ भी नहीं था, ठीक है। मैंने वो बात सिर्फ इसलिए बोली थी उसमें वीडियो में कि हाँ आप जब उन्होंने मुझे कहा था कि ना तू दूसरी शादी नहीं करेगी या मतलब आ, मतलब किसी और के घर में हमारा बच्चा नहीं जाएगा, बच्चे के लिए मैंने ये बात बोली थी कि अगर ये आप ये नहीं चाहते थे कि बच्चा आपका किसी और के घर ना जाए, क्योंकि उन्हों, उन्होंने यही बात बोली थी कि शादी करके तू दूसरे घर में अपने बस हमारा बच्चा लेके नहीं जाएगी। तो मैंने ये बात बोली थी कि अगर आप ये चाहते थे कि शादी करके बच्चा मैं किसी और के घर में ना जाऊँ तो आप अपने घर में शादी करवा देते, मेरी बच्चा आपके घर में रह जाता विहान, बस ये बात बोली थी और मैंने कुछ नहीं बोला था। कोई मेरा ऐसी कोई इंटेंशन नहीं थी कि मुझे उससे शादी करनी है। और दूसरी चीज़, उन्होंने मुझे सामने से फिर ये बोला था कि एक ब, एक मेरे बेटे को तो तू समेट चुकी है, अब दूसरे को भी समेटेगी। इसका मतलब ये था, समेटने का मतलब था कि एक बच्चे एक एक बेटे को तो मेरा मारवा दिया, मतलब मार दिया, दूसरे को भी तू मार देगी, ये बात थी। और हाँ, मारने वाली क्या बात थी मैं बता देती हूँ, जो भी बात है। उसमें एक लड़के का नाम लिया था जो कि बार बार लोग मुझसे कॉमेंट कर करके पूछ रहे हैं रवि कौन था, क्योंकि उस लाइव में ना मेरी सास ने काफ़ी चीज़ें बोली थी। उस लाइव में मेरी सास ने बोला था कि तूने रवि के साथ मिलके जहर खिला दिया मेरे बच्चे को, ये बात बोली थी। तो मुझे ये बात भी क्लियर करनी है क्योंकि लोगों को लग रहा है कि रवि शायद मेरे बड़े भाई का नाम है या किसी और का नाम है, तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मेरे हस्बैंड का बेस्ट फ्रेंड हुआ करता था और मैं सच बता रही हूँ, मेरी ढाई साल में सिर्फ एक बार बंदे से कभी बात हुई थी, वो भी स्टार्टिंग में, वो भी मैं सनी का फ़ोन स्विच ऑफ आ रहा था तब ये पूछने के लिए कि सनी कहाँ है। मेरी ना तो कभी लाइफ में उससे मैं फेस टू फेस मिली हूँ, ना कभी ज़िंदगी में मैंने उससे बात की है फेस टू फेस, आज तक ज़िंदगी में नहीं करी मैंने, ठीक है। तो मैं उसके साथ मिलके क्या करूँगी, ये फालतू में होता नहीं कि किसी को भी कुछ भी बोल दो, ब्लेम कर दो, क्योंकि बस जस्ट बिकॉज सनी उनके घर उनका आना जाना था, जाते थे, दोस्त थे, फ्रेंड्स थे, मिलते हैं, बात करते हैं, तो बस उन्होंने उसका नाम ले लिया और ऐसा कुछ भी नहीं था, वो सनी का अच्छा दोस्त था, ठीक है। और आखिरी टाइम तक वो उसके साथ था, मीन्स जब डायलिसिस चल रहे थे ना हॉस्पिटल में, तो सनी के फैमिली वाले नहीं थे उसके साथ, लेकिन वो लड़का उसके साथ बैठा हुआ था। और सनी उस जब बीमार होते थे ना तो सीधा उसको फ़ोन करके बुलाते थे कि हाँ तू आ जा, मेरा ध्यान रख। तो मुझे ऐसा कुछ भी नहीं लगता, वो लड़का बहुत केयरिंग नेचर का था सनी के लिए और सनी का अच्छा दोस्त था। और सनी सीधा सनी ने ये बात बोल रखी थी कि ये इसको मैं भाई मानता हूँ, मेरा भाई है ये। तो सोच के देखो कितना प्यार होगा उन दोनों के बीच में, तो ऐसा कुछ नहीं था। तो ये बात मैंने क्लियर कर दी है और मैं तो उससे मेरा कोई लेना देना ही नहीं था, ठीक है। जब आ, आपको बस किसी को ब्लेम करना है तो किसी को भी आप ब्लेम करते हो, वो चीज़ हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने क्लियर कर दी है। और दूसरी चीज़ मुझे कौन सी क्लियर करनी थी, एक मिनट मेरे दिमाग से भी निकल जाती है। ये बात उसमें बोली थी जो कमेंट सेक्शन में आ रहे थे, अम, हाँ मेरे को याद नहीं आ रहा, मैंने वो वाली बात क्लियर कर दी क्या वीडियो में, मुझे नहीं याद आ रहा। मैंने ये वाली बात क्लियर कर दी जो रेप वाली बात बोली थी मेरी सास ने, उसमें बोला था वीडियो में कि तूने हाँ मेरे दूसरे बेटे पे रेप का चार्ज लगाया हुआ है, लगाया था, तो मैं क्यों दूँ अपना दूसरा बेटा तेरे लिए, तेरे पास। तो मैं इस बात को भी हाँ क्लियर कर देती हूँ। देखिए मैंने कोई भी कभी ज़िंदगी में, मैं किसी की कसम खाने को तैयार हूँ, मैंने उस पर कभी कोई चार्ज नहीं लगाया है। बस इतनी सी बात थी कि मेरे पास कुछ मेल्स आ रही थी जिसमें उल्टे सीधे मैसेजेस आ रहे थे मेरे पास, एज ए यूट्यूबर लोगों के पास आते हैं। इवन एक बात बताओ, जब मैंने अपना यूट्यूब पे का जो जीमेल की आईडी है मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देती हूँ, तो कोई भी उस पर मेल कर सकता है एक्स वाई जेड, क्योंकि ये ओपन डोमेन में रखी हुई है, तो कोई भी मेरे पास मेल कर सकता है। तो मेरे पास कई कई मैसेजेस आ रहे थे जिसमें ना आ, मतलब वो नीचे लिख रहा था कि ना मेरे देवर के नाम से आ रहे थे, मतलब नाम उसका डाल रखा था, आईडी, ईमेल आईडी वगैरह। तो मैंने मेरे ससुर के पास उस टाइम फ़ोन करके पूछा था, मैंने पूछा था कि ये कौन है, क्या है, चक्कर क्या है, आप मुझे बताओ। तो उन्होंने मुझे बोला था कि आप एक काम करो, आप ना एक एफआईआर कटवा दो, क्योंकि ना ये ये बात, ये काम ना पता है सिर्फ सिर्फ आपके साथ गलत नहीं कर रहा, जो भी बंदा ऐसे मैसेजेस कर रहा है वो मेरे बेटे को बदनाम कर रहा है, इस चीज़ में उसका नाम लेके मैसेज कर रहा है आपको। ये बात थी, बस इतना फ़ोन मैंने उसके पास किया था और मैंने उनके पास कोई ना मुझे लेना ना उनसे देना, मैंने उनके पास कोई चार्ज नहीं लगाया। अगर मैंने सच में कोई चार्ज उसके ऊपर लगाए होते ना इस तरीके के, ठीक है, तो वो जेल में बैठा होता या फिर पुलिस के चक्कर काट रहा होता या मैं मैं झूठे आरोप में जेल में बैठी होती, ठीक है। ये बहुत बड़ी बात हो जाती है, ये कोई छोटी बात नहीं है, कोई ऐसे किसी के ऊपर कोई ब्लेम नहीं लगा सकता। ये बहुत ही ज़्यादा गलत बात बोली थी जो मुझे अच्छी नहीं लगी, ठीक है। और बाकी चीज़ें आपको पता ही है उस उसमें मतलब ऑडियो में क्या क्या, बस मेरे को कुछ भी रिपीट नहीं करना, बस मुझे इस मैटर को बस ख़त्म ही करना है। मुझे मतलब उनके बारे में सोचना ही नहीं है लाइफ में यार। मेरे को पता चल चुका है वो लोग मुझसे बेइंतहा नफरत करते हैं ऐसे लोग, और मैं उन लोगों से आज के बाद तो ज़िंदगी में जिस हिसाब की उन्होंने उनकी सोच है उसके बाद तो मैं तो उनसे कभी ज़िंदगी में कोई रिश्ता रखना ही नहीं है। मेरे को ऐसा लगता है कि मैं ही बेवकूफ़ हो रखी थी डेढ़ साल से इमोशनली, मतलब सोचे जाती थी, क्योंकि उन, उन्होंने मतलब जो ये चीज़ें बोली ना कि बेड पे आदमी बैठाती थी मेरे लिए, मतलब एक साथ सोचो जो जिस लड़की का पति नहीं है उसके बारे में आप कुछ भी बोल रहे हो, आप अपनी दूसरी बहू के कैरेक्टर के बारे में सुन लो, अगर मैं कुछ बोल दूँ या कोई और कुछ बोल दे कोई नहीं सुन सकता, ठीक है। तो अगर अपनी दूसरी बहू के लिए नहीं सुन सकते तो पहली बहू का सिर्फ पति नहीं है तो इसका मतलब उसके सामने ही कुछ खुद को ही बोले जा रहे हो उसको कुछ ना कुछ कि हाँ इसका कैरेक्टर ऐसा था वैसा था। तो मुझे कोई आपसे कोई कैरेक्टर सर्टिफिकेट तो लेना नहीं है, पहली बात कि आपको आ, ये दूं कि हाँ मुझे आपको कोई कैरेक्टर सर्टिफिकेट देना हो, कुछ नहीं देना मुझे, ठीक है। तो मेरा कैरेक्टर है, मेरा भगवान जानता है, जैसी हूँ ठीक हूँ, ठीक है। तो मुझे किसी को कोई प्रूफ नहीं देना है यहाँ पे। जो बात थी बस मैंने क्लियर कर दी और ख़त्म कर दी है, क्योंकि आने वाले टाइम में मुझे हाँ एक दो बातें और इसी वीडियो में मैं क्लियर कर देती हूँ ताकि वो बातें आगे ना हो, डिस्कस ही ना हो, ख़त्म करना है मुझे उनका टॉपिक। मुझे अपनी लाइफ से इन, इन इनकी इन इनकी बातें तो छोड़ो, इनकी मेमोरी तक नहीं रखनी है अपनी ज़िंदगी में। मुझे इतनी ज़्यादा चिढ़ चिढ़ छोड़ नफरत छोड़ो, बस होता नहीं कि लेना देना ही नहीं है अब मुझे लाइफ में इन लोगों से। मुझे लाइफ में कभी इनसे मिलना ही नहीं है दोबारा, ना इनकी बात करनी है, ना अपने दिमाग में इनके बारे में बातें करनी है। तो मैं दो तीन बातें हैं वो क्लियर कर देती हूँ कि हाँ, जो एक मैटर था कि हाँ देवर की शादी, तो उसकी देवर की शादी हो चुकी है, मुझे दो महीने पहले हुई हो, ढाई महीने पहले हो चुकी थी, मुझे पता चला था, आ, मुझे बताया था, तो ये चीज़ बोल दी है। तो मुझे कभी, मेरे को बस इतना कह रही हूँ कि मेरी वीडियोस पे कभी कमेंट मत कीजिएगा इस तरीके के कि हाँ देवर से शादी कर लो या देवर से शादी हुई नहीं हुई, इस तरीके के कमेंट्स मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि वो उन उन लोगों के साथ जो था मेरा वो सारा ख़त्म हो चुका है, मुझे उनसे कोई मतलब नहीं है। वो अपनी लाइफ में जो क्या करते हैं क्या नहीं करते, और मैं अपनी लाइफ में जो करती हूँ उनसे उनको कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, ठीक है। मेरी तरफ से ख़त्म है। और मैं ये बात बार बार बोल चुकी हूँ, दोबारा बोल चुकी हूँ कि मुझे अब उन लोगों से नहीं मिलना कभी भी, ठीक है, ना मुझे कोई रिश्ता रखना उनके साथ। तो मेरी तरफ से राम राम जी है उनके लिए, और उनकी तरफ से बहुत पहले हो चुकी थी, आज से डेढ़ साल पहले जब मेरे पति गुजरे थे। तो समझ आने में मेरे को टाइम लग गया, मैं बेवकूफ़ थी इसलिए मुझे इतना टाइम लग गया पूरे डेढ़ साल समझने में। शायद वो होता है ना, अपना केस जल्दी से समझ नहीं आता, दूसरे का केस हम जल्दी समझ लेते हैं। तो मेरी चीज़ें अब बिल्कुल मेरे को क्लियर हो चुकी हैं, मेरे अंदर कुछ भी वो चीज़ नहीं है, दो राय हो, माइंड में चीज़ हो, बस कि मेरे मन में चल रहा हो कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता था, वैसा हो सकता था, वो ये सोचते होंगे, वो सोचते होंगे। मैं कहीं उनके लिए कोई मैटर नहीं करती, कोई उनको मेरे से कोई लेना देना नहीं है। तो मैं इतना ही कहूँगी, मैंने अपनी तरफ से उनको छोड़ दिया अपनी ज़िंदगी से। मैं उनके बारे में कभी ज़िंदगी में बात भी नहीं करना चाहती वीडियोस में। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगी मेरी नॉर्मल वीडियो आएगी, जैसे मेरी लाइफ रूटीन चलेगा। मैंने अभी तक कुछ शूट नहीं किया, एक पुराना ब्लॉग है, मैं उसको एडिट करूँगी बस। उसके अलावा मुझे इस, इस टॉपिक पे कोई बात नहीं करनी है एज लॉन्ग एज उधर से कुछ नहीं हुआ तो, ठीक है। और मैं करना भी नहीं चाहती थी, काफ़ी हद पार हो गई थी। और हाँ, ये बात मैंने क्लियर कर दी है। हाँ, कस्टडी वाली बात है तो कस्टडी मेरी अगर कल को दूसरी शादी भी होती है या मेरी लाइफ में कुछ भी होता है, कस्टडी मैं अपने पास ही रखूँगी, मेरे बच्चे की मेरे पास ही रहेगी और मेरा बच्चा वहीं रहेगा जहाँ मैं रहूँगी, क्योंकि मैं अपने बच्चे को नहीं छोड़ सकती, एक माँ अपने बच्चे को नहीं छोड़ सकती। जैसे उनको अपने दोनों बच्चे प्यारे लगते थे ना, वैसे ही मुझे भी मेरा एक ही है, मेरे को बहुत प्यारा लगता है, तो उसकी कस्टडी तो हमेशा मेरे पास ही रहेगी। तो बस मुझे इतना बात बोलनी थी। अब वो क्या सोचते हैं क्या बोलते हैं मेरे बारे में मुझे पता है। जो लोग मेरे सामने मुंह पे मेरे बारे में इतना उल्टा बोलते हैं तो पीठ पीछे तो बस छोड़ ही दो। ऐसे लोग जो खुद मतलब छोड़ो यार, उनके बारे में बात करके अपने दस मिनट क्यों ख़राब करने हैं। मुझे अब उनसे कोई किसी तरीके का कोई रिश्ता कभी लाइफ में नहीं रखना है, ठीक है। उनका नाम मुझे अब प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस टॉपिक पे अपनी मतलब मत करो यार बात, मुझे उनके बारे में बोलना ही नहीं चाहती हूँ मैं, प्लीज़ आप समझिए, मेरे को उनके बारे में एक वर्ड आगे इन फ्यूचर मेरे को अपने मुँह से नहीं निकालना है, क्योंकि मैं बस आज के टाइम में बस इतना सोच रही हूँ कि मैं हूँ, मेरा बच्चा है, मेरा कोई ससुराल नहीं है, ठीक है? और ये बात तो अब भी आप सब, आप लोग भी समझ ही गए होंगे कि निधि का कोई ससुराल नहीं है, निधि का बस एक मायका है, ठीक है, जहाँ पे वो उसके अपने बच्चे के साथ रह रही है, ठीक है। कल को जो होगा लाइफ में देखेंगे, बट अब उनको भूल जाओ, ठीक है, उनको भूल जाओ, मैं भी भूल जाऊंगी बस। अब अब उनको उन, उनकी मेमोरीज़ को अपने दिमाग में नहीं रखना और एक मेरे को अपनी लाइफ की एक सच में नई शुरुआत करनी है, कुछ अच्छा ज़िंदगी में करना है, अपनी लाइफ में खुद के लिए करना है, ठीक है। जहाँ भाड़ में जाने दो, सच में भाड़ में ही जाने दो सबको, जिसको जो करना है करे, हमें अपनी लाइफ को अच्छे से जी के जाना है, ठीक है। तो ठीक है जी, इस वीडियो को मैं एंड करती हूँ यहीं। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care.